तो दोस्तों आज है 16 फरवरी 2024। तो दोस्तों इस रिजल्ट की सीजन पे ऑलमोस्ट सारे बड़े बैंक या बड़े कंपनी के रिजल्ट आउट हो चुका है। आज आखिरी रिजल्ट हम रिव्यू करेंगे इस Q3 की सेशन पे। तो चलिए, ये दो कंपनी के रिजल्ट आज आउट हुआ बाजार क्लोज हो जाने के बाद, और शेयर होल्डर के लिए काफ़ी अच्छी अपडेट है। ये दोनों ही कंपनी दोस्तों अपने शेयर होल्डर के लिए बहुत अच्छे रकम का DIVIDEND भी डिक्लेयर किया। आइए अब एक एक करके कंपनी का नाम, साथ में Q3 में ये दोनों कंपनी कैसा परफॉर्म किया आपके सामने प्रेजेंट करता हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कंपनी का नाम। तो सबसे पहले कंपनी का नाम है क्रिसिल लिमिटेड, एक रेटिंग एजेंसी कंपनी। अक्सर मैं आपको दिखाता रहता हूँ कि ये वो फलाना फलाना रेटिंग एजेंसी कंपनी कोई कंपनी या बैंक को रेटिंग दिया। आज हम बात करेंगे उसी रेटिंग एजेंसी कंपनी की परफॉर्मेंस के बारे में। आइए यहाँ पे कंपनी की जो पीडीएफ है कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट का, तीन अलग अलग क्वार्टर का नंबर कंपनी द्वारा सेंड किया है। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रेजेंट क्वार्टर यानी दिसंबर 2023 की। तो दिसंबर 2023 पे कंपनी की टोटल इनकम हुआ है, ध्यान से देखना, नौ सौ तिरपन करोड़ रुपए, 953 करोड़ रुपीस, जो कि लास्ट क्वार्टर में ये फिगर था 771 करोड़ रुपए। और लास्ट ईयर की बात करें दिसंबर 2022 पे यही नंबर था 840 करोड़ रुपए। यानी अगर हम बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जैसे बढ़िया ग्रोथ देखने को मिला, even quarter on quarter basis पे भी एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिला कंपनी द्वारा। At the same time total expenses की बात करें, कंपनी की जो खर्चा है यहाँ पे ऑब्वियसली बढ़ चुका है कंपनी की टोटल इनकम बढ़ने के साथ साथ। इस बार टोटल एक्सपेंसेस का नंबर हुआ छह सौ चौहत्तर करोड़ रुपए, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी थोड़ा सा इंक्रीज किया, पाँच सौ इकहत्तर करोड़ रुपए से बढ़ के छह सौ चौहत्तर करोड़। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी थोड़ा बहुत हमें इंक्रीज देखने को मिला, छह सौ तैंतीस करोड़ रुपए से बढ़ के छह सौ चौहत्तर करोड़ रुपए हो चुका है। अब चलिए सीधा नीचे चलेंगे और नीचे चल के देखेंगे सारे टैक्स वगैरह बनने के बाद जो भी हम बचता है उसे हम नेट प्रॉफिट यानी प्रॉफिट फॉर द पीरियड कहा जाता है। Net profit for the period company दोस्तों इस क्वार्टर में टोटल नेट प्रॉफिट जनरेट किया 210 करोड़ रुपए। ध्यान से देखना 210 करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर पे यानी सितंबर क्वार्टर में यही नंबर था, अप्रॉक्स पकड़ लीजिए 152 करोड़ रुपीस, 151.99 यानी ऑलमोस्ट एक सौ बावन करोड़ के आसपास। यानी अगर देखा जाए क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे एक बढ़िया ग्रोथ रखा, even year on year basis पे भी कंपनी एक बढ़िया ग्रोथ रखा है। एक सौ अट्ठावन करोड़ से सीधा बढ़ के दो सौ दस करोड़ रुपए पे पहुंच चुका है। बहुत शानदार ग्रोथ हमें देखने को मिला बहुत सेगमेंट पे, ठीक है। उसके साथ साथ देखिए क्योंकि कंपनी की नेट प्रॉफिट भी इंक्रीज हुआ, कंपनी की टोटल इनकम भी अल्टीमेटली इंक्रीज हुआ, और जिसके चलते कंपनी का जो ईपीएस है यानी earning per share basic and diluted दोनों ही दोस्तों यहाँ पे इंक्रीज हुआ। जहाँ पे लास्ट क्वार्टर में था 20 पॉइंट समथिंग, लास्ट ईयर पे था 21 पॉइंट समथिंग, इस बार सीधा सीधा बढ़ के हो चुका है 28.74 बेसिक, 28.73 डाइल्यूटेड। अब बात करेंगे दोस्तों, ये तो रिजल्ट कंपनी का हो गया, रिजल्ट तो मेरे अकॉर्डिंग काफ़ी बढ़िया था। अब बात करेंगे जो वीडियो की थंबनेल पे ऊपर मैं जो मेंशन किया ना, कंपनी DIVIDEND डिक्लेयर किया, मैं आपको दिखाता हूँ। कंपनी दोस्तों इस बार फाइनल DIVIDEND रिकमेंड किया अट्ठाईस रुपए का। अब आपके दिमाग में जरूर आया होगा सर आपने तो थंबनेल के ऊपर अट्ठाईस सौ परसेंट लिखा, तो देखिए बहुत सारे न्यू इन्वेस्टर्स को यानी बिगिनर्स को मालूम नहीं है कि DIVIDEND हमेशा उसके फेस वैल्यू के ऊपर पे किया जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया कि इसकी वन रुपये फेस वैल्यू है, ठीक है, पर शेयर का, यानी एक रुपये वाला फेस वैल्यू, ध्यान से सुनना, एक रुपये वाला फेस वैल्यू, ठीक है, जो कि अट्ठाईस रुपये का DIVIDEND दे रहा है, मतलब अपने फेस वैल्यू के ऊपर टोटल कितना अट्ठाईस सौ परसेंट की DIVIDEND डिक्लेयर किया। मेरा बात को समझ रहा है ना, मेरी बात, एक रुपये में अट्ठाईस रुपये का DIVIDEND दिया, एक रुपये फेस वैल्यू वाला शेयर, मतलब अपने फेस वैल्यू के ऊपर टोटल अट्ठाईस सौ परसेंट की DIVIDEND कंपनी डिक्लेयर किया। पर इस DIVIDEND की कोई भी एक्स डेट ना रिकॉर्ड डेट कंपनी मेंशन किया। कंपनी साथ में ये मेंशन किया कि कंपनी की जो नेक्स्ट जो एजीएम होगा, AGM means annual general meeting, और उस मीटिंग के दौरान ही आपको मालूम पड़ेगा, मतलब उसके बाद ही कंपनी फिर से एक्सचेंज को इन्फॉर्म करेगा ये जो DIVIDEND कंपनी रिकमेंड किया शेयर होल्डर के लिए अट्ठाईस रुपये का, उसका क्या रिकॉर्ड डेट है, क्या उसका एक्स डेट है, और कंपनी के एजीएम कब होगा, अप्रैल के महीने पे, अभी मतलब काफ़ी देर है। तो आपके दिमाग में जरूर आया होगा सवाल कि सर इसके बीच में हम खरीद सकते हैं शेयर को, हम क्या एलिजिबल शेयर होल्डर बनेंगे DIVIDEND पाने के? तो जी हाँ, आपके पास अगर आज की डेट पे शेयर है या आप नेक्स्ट कुछ महीनों के अंदर, हो सकते हैं मार्च के महीने पे या हो सकते हैं फरवरी के महीने पे, कभी भी आप बाई कर सकते हो। जब तक नहीं इसका record date ex date disclose हो जाए कंपनी द्वारा, तब तक दोस्तों आप आराम से खरीद सकते हो, आप ऑटोमेटिकली एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे ये अट्ठाईस रुपये DIVIDEND पाने के लिए। खैर दोस्तों आपको कैसा लगा क्रिसिल की रिजल्ट, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट के थ्रू बताना, और इस कंपनी के बारे में भी हम थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे। अब बात करेंगे दूसरा एक और शानदार कंपनी जिसका आज Q3 का नंबर आउट हुआ बाजार क्लोज हो जाने के बाद कर लिया, जिसका आज रिजल्ट आउट हुआ। बात करेंगे दूसरे कंपनी, दूसरे कंपनी का नाम पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा। दूसरे कंपनी का नाम है स्क्रैफलर इंडिया। इसके पहले बहुत बार हमने देखा था बोनस स्प्लिट वगैरह दिया था, DIVIDEND भी बहुत अच्छा देता है कंपनी। आज दोस्तों अपने Q3 रिजल्ट के साथ बहुत शानदार DIVIDEND भी रिकमेंड किया। जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर मैं आपको थोड़ा हाईलाइट करके देना चाहता हूँ। ये देखिए कंपनी DIVIDEND रिकमेंड किया छब्बीस रुपये का, यानी पहले वाला जो शेयर था वो टोटल अट्ठाईस रुपये का DIVIDEND दे यहाँ पे दिया है शेयर होल्डर को, और ये कंपनी छब्बीस रुपये का DIVIDEND दिया। इस कंपनी का जो फेस वैल्यू है दो रुपये, यानी अपने फेस वैल्यू को वो टोटल कितना तेरह सौ परसेंट की DIVIDEND कंपनी यहाँ पे रिकमेंड किया है अपने शेयर होल्डर के, जो कि अपने आप पे बहुत बड़ी रकम है। तो ये कंपनी भी अपने DIVIDEND की कोई भी एक्स डेट ना रिकॉर्ड डेट यहाँ पे मेंशन किया। बेसिकली कंपनी वही सेम चीज़ एनुअल जनरल मीटिंग होगा छब्बीस अप्रैल, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया छब्बीस अप्रैल को। उसके बाद ही कंपनी एक्सचेंज को इन्फॉर्म करेगा कि इस DIVIDEND का रिकॉर्ड डेट क्या है, क्या इसका एक्स डेट है। पर उसके पीछ, बीच में आप कभी भी बाई कर सकते हो इस कंपनी के शेयर, डेफिनेटली आप एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे ये जो कंपनी DIVIDEND दिया उसको पाने के लिए, ठीक है। अब बात करेंगे, देखिए कंपनी तो DIVIDEND बहुत अच्छा दिया, कंपनी के परफॉर्मेंस कैसा हुआ। सबसे पहले आप यहाँ पे एक और चीज़ देख लीजिए, यहाँ पे जितना भी नंबर्स हैं सारे इन मिलियंस की फिगर पे है, और मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बताऊंगा ताकि आपको सुनने और समझने में एकदम आसान लगे। तो सबसे पहले आ जाते हैं कंपनी की टोटल इनकम। टोटल इनकम होता है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन और अदर्स इनकम को ऐड करके।
इस क्वार्टर में यानी दिसंबर 2023 में कंपनी की टोटल इनकम हुआ एक हज़ार नौ सौ चार करोड़ रुपए। ध्यान देना ये पूरा फिगर मिलियन पे है और मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बता रहा हूँ। एक हज़ार नौ सौ चार crore company total revenue generate किया। लास्ट क्वार्टर में था एक हज़ार आठ सौ चौरासी करोड़। लास्ट ईयर की बात करें था एक हज़ार आठ सौ बारह करोड़। यानी अगर देखा जाए ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जैसे ग्रोथ देखने को मिला, even quarter on quarter basis पे भी ग्रोथ देखने को मिला। बट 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 यहाँ पे थोड़ा रुक जाइए बिकॉज कंपनी की जो टोटल एक्सपेंसेस है उसमें दोस्तों ह्यूज ग्रोथ देखने को मिला, मतलब बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ। कितना ला इस क्वार्टर में बात करें एक हज़ार छः सौ ग्यारह crore total expenses cost. Last quarter में यही फिगर था एक हज़ार पाँच सौ इकहत्तर करोड़। लास्ट ईयर की बात करें डेढ़ हज़ार करोड़ के आसपास था, यानी ईयर ऑन ईयर बेस पे एक्चुअली बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ और जिसके चलते एक्चुअली कंपनी की जो नेट प्रॉफिट में काफ़ी डाउनफॉल देखने को मिला। ध्यान से देखना, कंपनी की इस क्वार्टर में टोटल नेट प्रॉफिट हुआ 209 करोड़ रुपए। लास्ट क्वार्टर में कितना था? 232 करोड़ रुपए। लास्ट ईयर पे कितना था? 230 करोड़ रुपए। यानी कंपनी की रेवेन्यू हमने देखा, रेवेन्यू का जो स्ट्रक्चर था ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी ग्रोथ था, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी ग्रोथ था। अनफॉर्चुनेटली कंपनी की क्योंकि इस बार एक्सपेंसेस कॉस्ट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है, जिसके चलते कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है उसमें डिप देखने को मिला, मतलब गिरावट हुआ, चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे even year on year basis पे एक अच्छा खासा डिप देखने को मिला। बाकी मुझे लगता है कि इस शेयर के अंदर थोड़ा बहुत करेक्शन होना चाहिए, मतलब अगर मंडे के दिन बाजार ओपन होता है, सब कुछ ठीक ठाक रहता है, तो वहाँ पे थोड़ा बहुत हमें करेक्शन देखने को मिल सकता है। बहुत ज़्यादा क्रैश वगैरह नहीं होगा, बट हाँ करेक्शन होने का पॉसिबिलिटी है। और जिसके चलते कंपनी का जो ईपीएस है वहाँ पे भी सीधा सीधा चेंजेस देखने को मिला 13.44 जो कि लास्ट क्वार्टर में था 14.9 और लास्ट ईयर पे कितना था 14.8, यानी इसका जो इंपैक्ट है सीधा सीधा हमें देखने को मिला शेयर्स के अंदर। अब चलिए दोस्तों मैं आपको सीधा ब्राउजर के ऊपर लेके चलता हूँ। ब्राउजर के ऊपर हम आ चुके हैं। क्रिसिल की बात करें, आज शेयर क्लोजिंग दिया चार हज़ार छः सौ उनतीस रुपये पे। लास्ट छः महीने की बात करें अच्छा रिटर्न दिया, एक साल पे भी बहुत बढ़िया रिटर्न दिया और ऑब्वियसली देखिए अच्छी company CRISIL rating agency company अच्छी कंपनी है, बहुत अच्छी सेक्टर है, बहुत ही गिने चुने कंपनी है। इस पर्टिकुलर सेक्टर में ना कॉम्पिटिशन बहुत कम है। अगर हम बात करें कुछ लिस्टेड कंपनी तो रेयर रेटिंग हो गया आपका, इकरा हो गया, ये सेम सेक्टर की बिलोंग करने वाला कंपनी। सेम चीज़ अगर हम स्क्रैफलर इंडिया की बात करें लास्ट एक महीने पे तो थोड़ा बहुत डाउन आपको देखने को मिलेगा, छः महीने पे एकदम फ्लैट, एक साल की बात करें चार परसेंट ऑलमोस्ट फ्लैट, पाँच साल की बात करें यहाँ पे दोस्तों काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको देखने को मिलेगा लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से। यानी अगर बात करें दोनों ही कंपनी अच्छी कंपनी है, बड़े कंपनी है, ठीक है, एक एक कंपनी का मार्केट का ऑलमोस्ट एक में तीस हज़ार करोड़, दूसरे में चालीस हज़ार करोड़, बट ओवरऑल बात करें एक डिसेंट टाइप की कंपनी है। अब देखिए इन्वेस्ट करना ना करना कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, वो तो आपके ऊपर है, ठीक है। बाकी देखिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट था जो कि आपके साथ में शेयर किया। बाकी कोई भी टॉपिक के बारे में जानना है, कोई शेयर्स के बारे में पर्टिकुलरली जानना है, प्लीज़ मुझे कमेंट के थ्रू बताइए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।